Tara Ne Badla Roop, Dhruv Ke Saath पहुंची VaidhShaala. तो जैसे कि हम जानते ही है, तारा और ध्रुव सदी के उस पार है, जहां एक सैनिक की जान बचानी थी, पर औषधि यानी दवा उन्हें नहीं मिली और तारा ने अपना रूप बदल लिया। फिर तारा और ध्रुव पहुंचे जहां सेनापति ने उन्हें बताया कि ये उस सदी की सबसे बड़ी VaidhShaala है।
शुक्रिया राजवैद्य जी आपका।
चिकित्सक महोदय, ये हमारे राज्य की सबसे बड़ी VaidhShaala है। यहाँ पर देश विदेश की तमाम तरह की जड़ी बूटियां उपलब्ध हैं।
और ये दाढ़ी मूछ निकाल दीजिए, नॉर्मल हो जाइए, थोड़ा पूरा ध्यान से दाढ़ी मूछ।
तो अब ध्रुव और तारा किस मकसद से यहाँ आए हैं, ये तो वक्त ही बताएगा। तब तक ध्रुव और तारा के exclusive on-location के लिए देखते रहिए TellyMasala.